उधारण 20 समी करण 15X रिन 3Y बराबर 14 एवं 60X रिन 12Y बराबर 56 का हल ज्यात कीजिए हल समी करण 15X रिन 3Y बराबर 14 में कहीं हम इसको A1X धन B1Y बराबर C1 से तुलना करेंगे तो इसमें A1 का मान 15 होंगा उसी तरह से B1 बराबर रिन 3 होंगा और C1 का मान जो है यहां पर 14 दूसरा एवं हमारा जो दूसरा समी करण है वो 60X रिन 12Y बराबर 56 में फिर इसको हम A2X धन B2Y बराबर C2 से तुलना करेंगे तो A2 का मान 60 है यहां उसी तरह से B2 का मान रिन 12 और C2 का मान यहां पर 56 यहां A1 बटा A2 के लिए हम A1 15 है और A2 60 है तो 15 बटा 60 15 बटा 60 का सरलतम रूप जो होंगा एक बटा 4 मिलेंगा क्योंकि हम जानते हैं 15 बटा 55 बटा 60 का सरलतम रूप एक बटा 4 हो गया उसी तरह से हम B1 बटा B2 का मान निकालेंगे B1 हम हमारे पास रिन 3 बटा B2 रिन 12 सबसे पहले अंश हर में रिन 1 का गुणा करेंगे अंश हर दोनों में रिन 1 का गुणा करेंगे तो गुणा रिन एक ये 3 हो जाएंगा 3 बटा 12 रिन एक से आंश और हर में गुणा करने पर हमें प्राप्त हुआ 3 बटा 12 और इसका सरलतम रूप जो होंगा वो 1 बटा 4 होंगा या 3 एकम 3 और 3 चौक 12 हो गया तो A1 और A2 का मान 1 बटा 4 और B1 और B2 B1 बटा B2 का जो मान है 1 बटा 4 हमें प्राप्त हुआ उसी तरह से हम C1 बटा C2 को भी ज्याद करेंगे C1 बटा C2 के लिए C1 है मारे पास 14 C2 है 56 तो यह हो जाएगा 14 बटा 56 और इसका सरलतम रूप जब हम लिखेंगे क्योंकि हम जानते हैं 14 के पहाड़े में 56 जो है 14 चौक 56 होता है 14 गुड़ा 4 चपन होता है तो यह 1 बटा फिर से पुन हमको 1 बटा 4 प्राप्त होता है इस पश्टता है यहाँ पे A1 बटा A2 का मान बराबर है B1 बटा B2 के मान से और यह भी बराबर है बराबर C1 बटा C2 क्योंकि A1 बटा A2 बराबर B1 बटा B2 बराबर C1 बटा C2 बराबर 1 बटा 4 है इसलिए समीकरण के अनन्त के अनन्तता इसलिए समीकरण के अनन्तता अनेक हल है अनेक हल है तो हमने जाना कि हमने ग्याद किया दिए गए समीकरण निकाय में A1 बटा A2 बराबर B1 बटा B2 बराबर C1 बटा C2 जिसका मान एक बटा 4 आ रहा है इसलिए समीकरण के अनन्तता अनेक हल है यह इस उधारण का हल है करके देखें इस तालिका को पूरा कीजिए कि दो पूरा कीजिए पूरा इस तालिकाश का है यह इस तालिकाश का है